चलिए फ्रेंड्स, बनाते हैं मसालेदार खिचड़ी। आज है शनिवार और यहाँ पर देखिए मैं बना रही हूँ मसालेदार खिचड़ी के लिए बहुत ही चटपटा चटनी। स्वागत करती हूँ अपने कुकिंग वीडियो में और आज है शनिवार, तो शनिवार को विशेष करके मैं खिचड़ी बनाती हूँ, सभी घरों में बनते हैं। और ये मसाला जो खिचड़ी है ना, तो ये हमारा इंडियन फूड है, सब लोग बहुत टेस्टी बनाते हैं, बहुत तरह की सब्जियां डाल करके बनाते हैं। लेकिन आज मैं जो masala khidi बनाने वाली हूँ ना, तो उसमें मैं बहुत सारे सब्जी नहीं डालूंगी। और चलिए आ गई हूँ फिर से अपने लंच थाली तैयार करने के लिए, वो भी सैटरडे स्पेशल। तो यहाँ पर देखिए दाल ले रही हूँ, तो ऐसे तो मैं मूंग की दाल में खिचड़ी बनाती हूँ, लेकिन जब उसमें सब्जी नहीं डालती हूँ तब। लेकिन आज मैं बना रही हूँ अरहर की दाल। तो देखिए ये मैं हाथ से मेजरमेंट, चूँकि डेली मैं अपना लंच थाली तैयार करती हूँ तो मुझे पता है कि कितने पर्सन के लिए बनाना है। तो यहाँ पर मैं दो बड़े चम्मच ले रही हूँ अरहर की दाल और दो बड़े चम्मच लाल वाली मसूर की दाल, और ये बहुत स्वादिष्ट लगता है। तो कभी-कभी ना जायका अलग-अलग करके बनाए ना अपनी थाली में, तो स्वाद थोड़ा सा डिफरेंट भी लगेगा और स्वादिष्ट भी लगेगा। तो चलिए इसको मैं धो लेती हूँ। और ऐसे तो मूंग दाल की खिचड़ी जो मैंने भोग खिचड़ी बनाई ना, तो उस पर आप लोगों का बहुत प्यार मिला, इसके लिए दिल से धन्यवाद है आप लोगों का। और यहाँ पर चलिए तीन से चार पानी से दाल को अच्छी तरह से हम धो लेंगे। और धोने के बाद ना इसे पूरा नहीं पकाना है, तो इसको मैं जिस तरह से दाल बनाती हूँ ना उसी तरह से कुकर में थोड़ा सा नमक और थोड़ी सी हल्दी डाल करके इसको मैं बस एक सीटी लगा लूँगी। अभी दाल नहीं पूरा पकाना है, दाल फिर मैं चावल के साथ पकाऊंगी। और यहाँ पर चलिए दाल को मैं डाल देती हूँ और थोड़ा सा हल्दी और नमक थोड़ा सा ही डालें, क्योंकि खिचड़ी में भी मुझे डालना है। और यहाँ पे एक पतीला में मैं पानी चढ़ा देती हूँ और यहाँ पे चलिए सारी सब्जी को मैं धो लेती हूँ। और सब्जी में आज मटर नहीं है, तो ऐसी कोई बात नहीं है कि मिडिल क्लास फैमिली का ये किचन है, तो कभी ऐसा नहीं है कि कोई सामान नहीं है तो उससे आपका रेसिपी नहीं बनेगा, जायकेदार नहीं होगा, ऐसी कोई बात नहीं है। जो भी सब्जी है ना आप डाल करके अच्छा से बनाए ना तो आपका थाली बहुत स्वादिष्ट बनेगा। तो चलिए यहाँ पर मेरे पास अभी विंटर की जो फूलगोभी है ना वो बहुत ही ज़्यादा ताज़ा ताज़ा आ गए हैं मार्केट में। तो चलिए यहाँ से चार से पाँच मैं बड़े बड़े फूल काट लेती हूँ। और आज आलू और गोभी और मटर की ही मैं बनाती हूँ ज़्यादातर masala khidi. और एक खिचड़ी बनाती हूँ जिसमें फरसबीन भी रहता है, शिमला मिर्च वगैरह सब डाल करके भी बनाती हूँ। तो ये वाले जो खिचड़ी जो बनाती हूँ ना, तो इसका स्वाद थोड़ा सा अलग होता है। ये अरहर दाल और मसूर दाल में मैं बनाती हूँ। और गोभी के फूल को बड़े बड़े मैं काट लूँगी और एकदम बड़ा बड़ा स्लाइस रखना है इसका। और अभी नया आलू भी मार्केट में आ गया है, तो चलिए आलू को भी मैं हल्का सा ऊपर से छिलका हटा करके और इसको भी बस दो बड़े बड़े फाँक में काट लूँगी।
और यहाँ पर लौकी है तो लौकी का जो भी हम बचका बनाते हैं ना मसालेदार खिचड़ी में तो वो थोड़ा सा मोटा मोटा काटते हैं और एकदम धीमी धीमी आंच पे बनाइए ना तो बहुत स्वादिष्ट लगता है। तो चलिए यहाँ पर आलू गोभी को मैं काट ली हूँ और सब्ज़ी मैं पहले से धो करके रख ली थी। तो देखिए ये बचका एकदम मोटे मोटे स्लाइस में काटती हूँ और इसको मैं किस तरह से बनाऊँगी आगे की वीडियो तक बने रहिएगा। और यहाँ पर देखिए ये चटनी जो है तो ये चटनी ना काफ़ी वायरल हो रहा है तो मैं सोची कि चलो मैं दो तीन बार बना चुकी हूँ, लेकिन जो हम लोग चूल्हे के आँच में पका के बनाते हैं ना बिल्कुल देसी और देहाती तरीके से तो मैं तो तीन से चार बार बनाई हूँ ना, लेकिन ये तो चटपटा बहुत लगता है, लेकिन वो जो चूल्हे के आँच में पकाया गया चटनी ना, वो मुझे लगता है ज़्यादा स्वादिष्ट होता है। लेकिन मैं सोची कि चलो आज इसको ही मैं बना लेती हूँ। तो देखिए ये टमाटर है चार से पाँच तो दो दो स्लाइस में मैं काट ली हूँ, थोड़ा सा अदरक है और तीखा देख ले कितना आपको खाना है, उसी के अकॉर्डिंग आप हरी मिर्च ले ले। और यहाँ पर लहसुन है थोड़ा सा, अब विंटर आ गया है तो लहसुन अगर ज़्यादा खाते हैं तो लहसुन आप ज़्यादा ले ले और छील ले। तो देखिए दाल यहाँ पर है तो दाल को बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है और यहाँ पर मैंने हाफ़ कुक किया है और एक पतीले में मैं पानी चढ़ा दी हूँ। गर्म पानी जब खौल जाए तो ये दाल को मैं डाल दूँगी।
और ऐसे तो दाल और चावल मिला।
ताकि लोग कुकर में भी सीटी लगा देते हैं, लेकिन वो वाला ना बिल्कुल अच्छा स्वाद नहीं लगता है। आप पतीले में कोई भी खाना बनाए ना तो उसका स्वाद थोड़ा सा ज़्यादा अच्छा लगता है। और यहाँ पर है देखिए सोनाचूर चावल, तो मैं जितना मैंने दाल लिया था ना उसी की क्वान्टिटी में मैं चावल लूँगी। और खिचड़ी बस छोटे दाने वाले वाइट चावल होते हैं ना उसी के ज़्यादा टेस्टी होते हैं। तो चलिए इसको मैं धो लेती हूँ बढ़िया से। और दाल अभी हाफ कुक ही है तो चावल धो करके मैं डाल दूँगी। और पतीला में बहुत आराम से पक जाता है ना। सब लोग सोचते हैं कि कुकर में हम चढ़ाएँगे तो बहुत जल्दी हमारा खाना बन जाएगा, लेकिन पतीला में भी जल्दी बनता है। बस ना आप थोड़ा सा ना गैस का फ्लेम लो करके बनाए ना तो बहुत जल्दी बन जाता है हमारा खाना। तो चलिए दाल को मैं अच्छी तरह से धो लेती हूँ। और देखिए इसमें एक आलू का छिलका भी आ गया है और अच्छी तरह से धोने के बाद और मैं डाल दूँगी। दाल में एक उबाल आ गया है और ये तो चावल बहुत जल्दी पक जाते हैं। तो चलिए यहाँ पर मैं चावल डाल देती हूँ और ढक करके छोड़ दूँगी। अभी चावल को भी पूरा नहीं पकाना है। और अब कढ़ाई में तेल डाल दूँगी और उसके बाद अब चलिए आलू और गोभी को मैं मसालेदार बनाती हूँ। तो उसके लिए सरसों के तेल दो बड़े चम्मच उसमें डाल दूँगी सारे वोल स्पाइसेस यानी कि गरम मसाले। उसके बाद डाल दूँगी दो देसी मिर्च और पाँच से दस आप खड़ा गोलकी डाल दें और जीरा एक चम्मच डालूँगी। उसके बाद बस आधी चम्मच लाल वाली तीखी वाली मिर्च, थोड़ी सी हल्दी और दो बड़े चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट मैं डाल दूँगी और नमक और एकदम धीमी धीमी आँच पे पाँच से दस मिनट भून ले। उसके बाद कटे हुए आलू और गोभी को डाल दूँगी और इसको ना बस पाँच मिनट से लेके दस मिनट तक इसको आप पूरा मसाला के साथ लपेट करके और इसको भून लीजिए। मटर की कमी है, लेकिन कभी-कभी होता है कि घर में कोई सामान रहता है, कभी नहीं रहता है। अगर आपके पास मटर है तो मटर भी डालिए, मटर से और भी स्वादिष्ट बनता है। तो चलिए ये जो है ना इसको अच्छी तरह से भून लेने के बाद बस मसाले में एकदम लपेट करके भून देना है। और अभी मैं चावल चेक करके दिखाती हूँ, चावल को भी बिल्कुल हाफ कुक करना है और पूरा नहीं पकाना है क्योंकि मुझे आलू गोभी के साथ भी चावल को पकाने हैं। और चलिए अब सारी फ्राई की हुई सब्जी को मैं डाल दूंगी इसमें। और गोभी का भी एकदम जो है ना स्लाइस आप बड़ा बड़ा रखें, जब खिचड़ी खाएंगे ना तो एक गोभी एक आलू बस एक पर्सन के लिए बहुत है, बहुत टेस्टी लगता है ये। और अब इसको क्या करना है ना कि धीमी आंच पे छोड़ दूंगी और 10 मिनट में हमारा खिचड़ी बन करके तैयार हो जाएगा। और तब तक मैं बचका की तैयारी कर लेती हूँ और उसके पहले मैं बना लेती हूँ चटनी। तो चटनी के लिए बस थोड़ा सा तेल डाल करके और कटे हुए टमाटर को मैं डाल दूंगी, साथ में लहसुन, अदरक और हरी मिर्च। तो थोड़ा सा मैं चटपटा बना रही हूँ तो हरी मिर्च की मात्रा मैं ज़्यादा डाली हूँ। अगर आप तीखा कम खाते हैं तो आप हरी मिर्च कम डालें। और यहाँ पर थोड़ा सा हम चटकने देंगे, हमको पकाना नहीं है जितना भी टमाटर को। और हल्का सा बस इसे एकदम भाप में गलाना है और बस एक बार पलट दे, फिर से ढक दे और थोड़ा सा बस ये हल्का सा थोड़ा सॉफ्ट हो जाए, उसके बाद हम निकाल लेंगे एक प्लेट में। और जब तक देखिए वो टमाटर सॉफ्ट हो रहा है तब तक यहाँ पर ये बेसन है, बेसन में डाल दूंगी एक चम्मच अजवाइन और थोड़ा सा मसाले हैं जो मैं स्पेशल पीस करके रखती हूँ, कभी शेयर करूँगी आप लोगों के साथ ये पूरे मसाले जो मैं पाउडर बना करके तैयार करती हूँ। थोड़ा सा नमक, थोड़ी सी हल्दी डाल करके उसका घोल मैं तैयार कर लूँगी। और यहाँ पर देखिए सारे टमाटर को मैं निकाल दूँगी। तो ये बहुत वायरल चटनी है, मैं तीन से चार बार बना चुकी हूँ, लेकिन स्वाद तो बहुत चटपटा है, लेकिन वो देसी वाला जो हम लोग आग पे जो पका करके चटनी बनाते हैं ना, तो वो भी काफ़ी टेस्टी होता है। और ये भी खिचड़ी में मुझे बहुत स्वादिष्ट लगा। और जो भी मैं रेसिपी बनाती हूँ तो शाम हो जाता है, शाम के सात से आठ बजे वीडियो पोस्ट करती हूँ आप लोगों के साथ एडिट कर करके। तो जो आज का जायका था ना, सब लोगों को चटनी बहुत पसंद आया। और चलिए यहाँ पर ये मैं कटोरी से इसको मैश कर रही हूँ, कभी-कभी मैं देसी तरीका भी अपना लेती हूँ। और बस स्वाद के अनुसार नमक मिला दे और थोड़ा सा धनिया पत्ता और एक बड़े प्याज एकदम पतला स्लाइस में काट करके मिला दे। और ये चटपटा चटनी बहुत ही टेस्टी खिचड़ी के साथ लगेगा, वो भी मसालेदार खिचड़ी के साथ। और इसमें जो है ना, चलिए अब मैं बचका बना लेती हूँ एकदम मोटे मोटे स्लाइस में और एकदम धीमी धीमी आंच पे ना इसे पकाए, बहुत टेस्टी लगता है। और जब भी मैं मसालेदार खिचड़ी बनाती हूँ ना तो इसी तरह से पूरा मोटे मोटे स्लाइस वाले बचका बनाती हूँ और एकदम धीमी धीमी आंच पे इसे पकाइए एकदम से करारा। और उसके बाद थोड़ा सा आज पोई का पत्ता का भी मैं बना लूँगी बचका। तो यहाँ पर देखिए मेरा खिचड़ी भी बन करके तैयार है। तो चलिए मैं आलू को चेक कर लेती हूँ कि आलू पका है कि नहीं, क्योंकि बड़े बड़े स्लाइस में मैंने डाला है और अभी नए आलू आ गए हैं ना तो खिचड़ी में और भी स्वादिष्ट लगता है। तो चलिए देखिए गोभी भी एकदम से पक गया है। गोभी तो ऐसे भी सॉफ्ट होता है, बहुत जल्दी पक जाता है, लेकिन मेरा कोई गोभी टूटता नहीं है कभी। तो चलिए इसको मैं चेक कर लेती हूँ नाइफ से। तो देखिए ये जो है ना बिल्कुल एकदम पक गया है अंदर तक। तो अब क्या करूँगी, गैस का फ्लेम मैं बंद कर दूँगी। खिचड़ी बन करके तैयार है, मेरा बचका भी बन गया है, चटनी भी बन गई है। तो चलिए थाली में दिखाती हूँ कि और क्या क्या मैं लगाने वाली हूँ। और चलिए यहाँ पे मैं लगा दी हूँ थाली, आज की जो शनिवार स्पेशल लंच थाली। तो यहाँ पे लगा दूँगी गर्मा गर्म खिचड़ी और थोड़े से मैंने धनिया के पत्ते भी कटे हुए डाल दी हूँ। और ये थोड़ा सा आपको पतला लग रहा होगा कि लेकिन ये जो है ना खिचड़ी अब बहुत जम करके गाढ़ा हो जाता है, लेकिन मैं गरम गरम निकाल करके दिखा रही हूँ आपको, इसीलिए थोड़ा सा पतला लग रहा है। और यहाँ पर बस बड़े बड़े आलू, एक बड़ा गोभी और ऊपर से आप डाल दीजिए देसी घी। और बिना घी के तो खिचड़ी जो है ना एकदम स्वाद नहीं लगता है। और ऊपर से जो है ना ये देसी मिर्च तड़का लगाया हुआ और ऊपर से देखिए ये है एकदम शुद्ध गाय का देसी घी। और उसके बाद मैं लगा दूँगी बचका लौकी का। और ये है पोई पत्ता का जो मैं घर में ही लगाई हूँ गमले में। और आज क्या हुआ ना कि मैं अचार लगाना भूल गई, क्योंकि अब फ़ोटो भी पोस्ट करती हूँ जो भी रेसिपी की, तो कभी-कभी हो जाता है। और यहाँ पर है तला हुआ पापड़ और ये है टमाटर की चटनी। और यहाँ पर दही, पिछले बार बहुत सारे कमेंट्स आए थे कि दही नहीं है, तो देखिए आज के दही में बोले कि दही भी है, तो यहाँ पर चलिए दही में बोले कि कुछ नहीं मसाला डालो और दही को इसी तरह खिचड़ी के साथ खाएंगे।
कभी कभी ना कोई सामान भूल जाती हूँ, बस आपके साथ थाली लगाती हूँ, इसीलिए उस दिन दही मिसिंग था। तो आज मैं।
और यहाँ पे पोई पत्ता का जो बचका है और दही है, टमाटर की चटनी है और यहाँ पर खिचड़ी है, मसाला वाली खिचड़ी है। और कैसी लगी आज की जो मसालेदार खिचड़ी, तो अपना फीडबैक मुझे ज़रूर देंगे। मिलती हूँ कल एक अच्छे से लंच थाली के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।